मार्केट टाइम टीवी में आपका स्वागत है कुसमेली करसी उपज मंडी आज हम पहुंचे हैं यहाँ पर जानेंगे चने के बारे में यहाँ पर किसान आये हुए है रामकृष्ण जी रामकृष्ण जी यह बताईए कि इस बात चना कैसा हुआ है जना सर हमारे यहां फसल ठीक ठाक हुई है बाकि उपज की बात करें तो हमारे यहां कुछ मंडी में तो आवक कम ही रहेगे उपज थोड़ी कम है हमारे यहां MP में क्या बज़े है कि MP में उपज कम है हमारे यहां सर पानी तो यह मान के चलिए कि पानी पर्याप्त मात्रा में ह यह फसल थोड़ा कम लगाते हैं हमारे हैं क्यों अधियों पानी जाधा होने के और फसल जाधा वो किसान अच्छा चैन का रुख जो एक क्यों की और हो गया है तो ऺजाने की तो क्या उमीद है कि रेट कितना मिलेगा ह। पर जाना चाहिए अभी कितना मिल अभी वह फच्पंसों से अठावं सो उनसाट सो लगभग है दो चार आट दिन के अंदर में और शेहाजार की ऊपर जाना चाहिए माल आपको ऐसी उम्मीद के आट दिन के अंदर का रेट बड़ेगा बड़ेगा सब आसपास की मंडियों के मोसम की वजह से क्या फ Kell Тут प्रभव तो आए सर extension के जादा सफुन रहा है करेड़े दाने में कुछ छेद आये हैं इसलिए थोड़ा और दूसरी मेंडियों से मतलब सायद हो सकता है रेट कम होंगे हमारे हिसाब से तो अच्छा ही चल रहा है रेट है अच्छा रेट अच्छा रेट आप अश्टो जी बताइए कि इस बार कितनी आवख है चनी कि और क्या बहु अच्छा नवाड़ा में चनी की फसल अच्छी हुई है और सरकारी खरीदी थोड़ी सी कमजोर इसलिए पड़ रही है कि मार्केट में भाव उच्छे चल रहा है और अच्छी नवाड़ा में चना विक्रा आपका नीचे में त्रेपन सो रुपए उपर में साड़े अट्थावन उन्साट सो रुपए आने वाली समय में और रिट बढ़ने की चांथ हां इस साल चैने में लोगों का धाड़ना तेजी की है क्योंकि सरकारी पूल में स्टॉक काम है और इसकी वज़े से चैने में सब तेजी में हैं चैन में ठीक है और सालों की अपिक्षे सल अपने हाँ उस पादन ठीक है तरह रहा है कितना करीब आ जा रहा है अभी रूज का 701 के आसपस के राइवल चली पांस साफ्छों के आसपस राइवल चलिए ज़्यां दानों को बहुत अच्छा नाम अभी भी अच्छे दाम मिल रहा हो रही है तीन-चार सबूर की आवक हो रही है और कभी कभी कम भी हो जाता है और उसकी रेट जो है अभी हमारे यहां पे 45-56 रुपयर पर कुंटल बिक रहा है अभी सोसाइटी में भी जिसकी खरीदी होना है तो वह सास की जोदार है 54-40 रुपयर है लेकिन वहां पर भी सब्सक्राइब करें जैसा लेकर आता है विसे ओपन इलाव में दुखती है बेताली सो से 55-56 रुपयर कंटल के साथ से आने वाले इस हमें में की आवक बढ़ने के चांज है जाना के तो फिर उतना ज्यादा उत्पादम पिछले साल हो में हमारे यहां पे नहीं हुए से ज्यादा होने की संभावना लग रही है इस बारी